Hello viewers, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको बताऊंगी ब्लैक हैड्स हटाने के लिए तीन सर्वोत्तम घरेलू उपचार। फ्रेंड्स, ब्लैक हैड्स मुहासे जैसे ही होते हैं तथा महिलाएं और पुरुष दोनों को ही इस समस्या का सामना करना पड़ता है। ब्लैक हैड्स चेहरे पर घाव की तरह दिखते हैं तथा सामान्यतः ये नाक पर ही होते हैं। यदि आपको इस बात की चिंता है कि ब्लैक हैड्स को कैसे दूर किया जाए तो इसके लिए बाज़ार में कई वस्तुएं जैसे स्ट्रिप आदि उपलब्ध है। ये स्ट्रिप ब्लैक हैड्स को खींच कर निकालती है। हालांकि ये बहुत दर्द भरी प्रक्रिया होती है तथा इसकी सलाह नहीं दी जाती, क्योंकि इस प्रक्रिया में त्वचा के रोम छिद्रों को खोलकर ब्लैक हैड्स को बाहर निकाला जाता है, जिससे कि रोम छिद्रों के खुले रहने के कारण उनमें और धूल जमने लगती है। और अतः इन सब बातों से आपका बचाव करने के लिए हम आपको तीन घरेलू उपचार के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसके द्वारा आप ब्लैक हैड्स को आसानी से दूर कर सकते हैं। आइए इन उपचारों के बारे में जानें। फर्स्ट है जिलेटिन पैक। फ्रेंड्स, जिलेटिन चिपचिपा होता है, अतः ब्लैक हैड्स तथा त्वचा की अन्य अशुद्धियों को दूर करने के लिए इसका उपयोग करना उचित होता है। फ्रेंड्स, जिलेटिन के उपयोग से अधिक दर्द नहीं होता तथा इसका उपयोग करना भी सुरक्षित है। बिना किसी फ्लेवर वाले जिलेटिन का उपयोग करें। जिलेटिन पाउडर को पानी में मिलाएं और तुरंत प्रभावित स्थान पर लगाइए। इससे पहले कि यह सूखकर कड़ा हो जाए, पूरी तरह से सूखने पर इसे निकाल दें। आप देखेंगे कि एक ही पल में आपके ब्लैक हैड्स निकल जाएंगे। ध्यान रहे कि इस उपचार को अपनाने के बाद उस जगह पर आइस वॉटर लगाएं ताकि रोम छिद्र बंद हो जाए। दूसरा है टूथपेस्ट स्क्रब। फ्रेंड्स, कोई भी मिंट टूथपेस्ट लें, जेल या सफ़ेद कोई भी, तथा इसमें नमक मिलाकर स्क्रब बनाएं। नमक के खुरदुरेपन के कारण एक बार के उपयोग से ही ब्लैक हैड्स निकल जाएंगे। इसके अलावा टूथपेस्ट में उपस्थित मिंट ठंडक पहुंचाता है ताकि नमक के रगड़ने से अधिक जलन ना हो। अच्छे परिणामों के लिए सप्ताह में एक बार ऐसा करें। तीसरा है अंडे की सफ़ेदी। फ्रेंड्स, अंडे की सफ़ेदी लें तथा इसे तब तक फेंटें जब तक ये झागदार ना हो जाए। एक छपते ब्रश की सहायता से इसे नाक पर लगाएं। इसके ऊपर एक टिश्यू पेपर लगाएं तथा इस टिश्यू पेपर के ऊपर पुनः अंडे की सफ़ेदी लगाएं ताकि ये कड़ा हो जाए। आपके द्वारा स्वयं तैयार की हुई स्ट्रिप तैयार है। ब्लैक हैड्स निकालने के लिए इसे खींचकर निकाल दें। Thanks for watching our video. Please like, share and subscribe our channel. Thank you. Bye.